प्रकांए पसर स्तीजमित और आज हमको छोटे-छोटे से भूल happy funktion किर छोटे-छोटे से फूर बनाने सिखाएंगे अधे आप अधेयर यह हमने निकाला है Dop इसके बाद एक एचरा सब इस तरह से धालेना हैं इसके बाद आप इस पर फ़स्टी सबार लपेड है एक है दो तीन चार पांक छे साथ आट नो दस ग्यारा बारात तेरा चौदा पंदरा सोला सतरह अठारा उन्निस बीस एक्किस बाइस तेईस चोईस पच्चीस हम इसकी ऐसे करके तीन पत्तियां बनाएंगे तो देखिए अगर आप ज्यादा लपेटना चाहें माना तीस बार लपेटना चाहें या इससे ज्यादा तो तीन पत्तियों में उतनी बार ही लपेटे ऐसा नहीं कि तीन पत्तियों में आप अलग अलग संख्या में लपेटे तो इसके तीन पत्तियां बनेंगी और तीनों में आप अपने अनुसार उसकी संख्या गटान पिर देखिया अब हम इसे निकालेंगे हलका सालक छेट से जेन चेट से निकालेंगे तो बाहर ही आ जाएगा इसके बाद देखिये अब हम दूसरी पत्ती बना रहें दूसरी पत्ती के लिए फिर देखिये यह हमने यह किया इसके बाद फिर हम 25 बार ही लपेटेंगे एक, दो, तेन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौधा, तंदरा, सोला, सतरा, अठारा, उन्नेश, भीस, एक्केस, बाइस, तेईस, चोईस, पच्चेस तो लपेटना सभी में सेब है, अगर आप तीस बार लपेटना है, तो तीनों में तीस बार, देखिए विरस को बीच वाले को हमें यूँ पकड़ के रखना होता है, धागा इसे उगलच चाहे, तो आप ये सही कर लें, और उसके बाद फिर खेंच लें, देखिए जब तक आ आप इसको पकड़ के रखें, और इसको खेंचते रहें, इस थागे को, जैसे आप खेंचेंगे, वह वाला इससा काम होता जाएगा, जितना आप खेंच सके उत्ता खेंच लें, और उसके बाद आप इसको उसी छेट से इधर से नीचे कर देए, ये दो बत्तिया हमारी बन आप आएगे, शेम छेट से उपर नहीं आना है, शेम छेट से उपर आने पर वह वापिस बाहर आजाएगा, हलका साथ आप छेट बदल के, अब देखिए हमारी तीसरी पत्ति होएगी है, देखिए इसके लिए भी हमने ये देखिए, आप देख लीजिए, ये देखिए, सरकता सा लिया है हमने, और अब इस पर हम पत्चीस बार लबेटेंगे, एक, दो, तेन, चार, पांक, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चाउदा, पंद्रा, सोला, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, देखिए हमने 25 बार लबेट दिया है, और अब हम इसको पकड़ के रखेंगे, और ये उपर से सुई को खेंच लेंगे, इसे हम खेंचते रहेंगे, तब तक जब तक ये नीचे से धागा दिख रहा है, और उसके बाद, जब हम नीचे करेंगे तो बचा खुचा दागा, ऑपने नीचे चल जाएगा, देखिए यह हमारा सुन्दर सा बूलियन स्टिच का फ्लावर रेडी हो गया है यह देखिए हमारा सुन्दर सा बूलियन फ्लावर तयार हो गया है अब देखिए इसके बीच ही बीच से आप निकालेंगे यह बीच में आपको गड़ा दिख रहा होगा यह गड़ा इस गड़ से ही निकालना है यह देखिए हम बीच के सेंटर में से निकालेंगे यह निकाल लिया हमने और अब बीच में हमको एक फ्रेंच नोट बनानी है देखिए फ्रेंच नोट कैसे होती है एक एक दो तीन तीन लपेटेंगे उसके बाद वापस उसी छेद में डालेंगे इधर इसको हम पकड़के रखेंगे और इसको नीचे डालते जाएंगे कि देखिए यह हमारे बीच में फ्रेंच नोट बनने से फूल और भी सुन्दर हो गया है और इसके बाद नीचे गठान लगाएंगे तो देखिए यह हमारा हो गया है आप चाहें तो इसको ऐसा ही रख लें और अगर आप चाहें कि थोड़ा सा और डेकॉरेट करना चाहें है तो देखिए आप किस तारह से कर सकते हैं कि देखिए यहां से आप निकालेंगे कि एक तरफ से पहला ऑला थोड़ा लंबा लेंगे कि इसके बाद इसके ऑदर सेलेंगे यह थोड़ा चूटे लेंगे कि छोटे बच्चों की फ्रागों पर यह बहुत अच्छे रखते हैं तो देखिए आप यह देख रहे हैं इसको आप यहां और यहां भी बना लें देखिए यह हमने तीनों तरफ कर दिया है इस तरह से आप कर लीजिए बहुत सुंदर लागे काईए